हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर आपको अपना channel tricky by US Gupta में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं झारखंड बोर्ड परीक्षा 2023 के ग्यारहवीं के विद्यार्थियों के लिए हिंदी कोर का अभिव्यक्ति और माध्यम से संबंधित 10 महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं। इसीलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आप लोगों का हिंदी कोर का एग्ज़ाम 17 अप्रैल से होने वाली है और इस वीडियो में से आपको 10 क्वेश्चन पक्के आएंगे। इसीलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि यह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, कौन-कौन से क्वेश्चन आपको इससे आएंगे उसके बारे में हम लोग विस्तार से वर्णन करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ कह रहा है, निबंध का अंतिम भाग क्या कहलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निबंध का अंतिम भाग क्या होता है? निष्कर्ष होता है, जबकि पहला भाग प्रस्तावना होती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन हमारा दूसरा का कह रहा है, निबंध लेखन में खाली स्थान विचारों की अभिव्यक्ति होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मौलिक विचारों की अभिव्यक्ति होती है। इसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, समाचार पत्र के संपादक के नाम लिखे गए पत्र में संबोधन हेतु किस शब्द का प्रयोग प्रचलित होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, महोदय। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जनसंचार माध्यमों का प्रमुख कार्य क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सूचना देना और शिक्षित करना होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। यहाँ कह रहा है अगला क्वेश्चन, रिपोर्ट में दी गई जानकारी का स्वरूप होना चाहिए, कैसा होना चाहिए? तो तथ्यात्मक होना चाहिए। इसका ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पीटीआई क्या है? तो यह एक तरह प्रकार का समाचार एजेंसी है, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, पत्रकारिता के विकास में कौन सा मूल भाव सक्रिय रहता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जिज्ञासा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सिनेमा और रंगमंच की तरह रेडियो एक दृश्य माध्यम नहीं बल्कि कौन सी माध्यम है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, कौन सी माध्यम हो जाएगी? तो इसका right answer option number A हो जाएगा, श्राव्य माध्यम। इसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है, साप्ताहिक पत्रिका सप्ताह में कितनी बार प्रकाशित होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक बार। जबकि अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है, स्टिंग ऑपरेशन किस पत्रकारिता का एक स्वरूप होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, खोज परख पत्रिका का। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ देखते हैं, तो निबंध का अंतिम भाग क्या कहलाता है? यह क्वेश्चन रिपीट हो गया है, इसीलिए आप इसको ध्यान दीजिएगा। यह क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, निष्कर्ष। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निबंध का एक अति आवश्यक गुण है, क्या सा गुण है? तो मौलिक गुण है। इसका ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। हाँ, अगर दोस्तों अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो मेरे इस channel tricky by US Gupta को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे दोस्तों, क्योंकि आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट चैनल है। कोई भी नोटिफिकेशन इस वीडियो को आपको इस चैनल पर दिया जाता है। इस चैनल को आप ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ देख रहे हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन यहाँ कर रहा है, प्रार्थना पत्र में आपका विश्वास लिखने, आप, आपका, आपका विश्वासी लिखने के बाद किसका हस्ताक्षर होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रेषक का, अर्थात जो प्रेषक, अर्थात जो प्रेषक होते हैं उसका सिग्नेचर यहाँ पर होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, सर्वप्रथम मुद्रा, मुद्रण का प्रारंभ कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चीन में हुआ था। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिल्म जन जनसंचार के किस माध्यम के अंतर्गत आता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दृश्य श्राव्य माध्यम के अंतर्गत आता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, मीडिया की भाषा में बीट किसे कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संवाददाताओं के बीच कार्य विभाजन को। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, संचार शब्द की उत्पत्ति चर शब्द से हुई है, चर का क्या अर्थ होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चलना। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, यहाँ पर अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है, विद्यालय में अवकाश हेतु दिए गए आवेदन में किसे संबोधित किया जाता है? तो इसका यहाँ विद्यालय में कह रहा है, तो विद्यालय का संबंध हमारे प्रधानाध्यापक से है, इसीलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा निबंध का एक भाग है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रस्तावना निबंध का भाग है जो सबसे पहले लिखा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है, निबंध खाली स्थान साहित्य की एक विद्या है। कैसी विद्या है? गद्य विद्या है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कार्यालय पत्र खाली स्थान का एक प्रारूप होता है, कैसा प्रारूप होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा औपचारिक पत्र के। के बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, जनसंचार माध्यम में रिपोर्ट को हिंदी में क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए संवाददाता कहते हैं। जबकि अगला क्वेश्चन है, समाचार पत्र की शैली कौन सी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उल्टा पिरामिड की तरह होती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पिक्चर के लिए हिंदी में कौन सा शब्द प्रयुक्त होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी रूपक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जनसंचार माध्यमों के अंतर्गत रेडियो एक विशेष खाली स्थान माध्यम है, कैसा माध्यम है रेडियो? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा श्राव्य माध्यम है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अमर उजाला समाचार पत्र है, कैसा समाचार पत्र है? तो ये हिंदी समाचार पत्र है, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, भारत में टेलीविज़न का प्रारंभ कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी खास विषय पर सामान्य लेखन से हट कर लिखा गया लेखन क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्थात आपका आंसर हो जाएगा। तो I hope यह वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे। इसी तरह से और आगे हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, निबंध का अर्थ क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बांधना होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, माता के ना, नाम पत्र लेखन के किस भेद के अंतर्गत आता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अनौपचारिक पत्र के अंतर्गत आता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, संपादकीय किसके द्वारा लिखा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी संपादक द्वारा। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ कर रहा है, जनसंचार का श्रव्य माध्यम कौन सा है? तो जनसंचार का श्रव्य माध्यम कौन सा है? अर्थात रेडियो है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, समाचार पत्र लेखन की शैली क्या कहलाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उल्टा पिरामिड कहलाती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, यहाँ अगला क्वेश्चन करा, रिपोर्ट में दी गई जानकारी का स्वरूप कैसा होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तथ्यात्मक एवं सच्ची घटना पर आधारित होना चाहिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, समाचार लेखन में कितने ककार होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, छः ककार होते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ देखते हैं, आलेख खाली स्थान का एक रूप है, तो कैसा रूप है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा निबंध, ऑप्शन नंबर ए। जबकि अगला क्वेश्चन है, जनसंचार के आधुनिक माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सबसे पुराना आधुनिक माध्यम। कह रहा है आधुनिक माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम कौन सा है? तो आपका हो जाएगा पुराना माध्यम के अंतर्गत आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, प्रिंट माध्यम आपका सबसे पुराना माध्यम है। तो I hope यह वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।